Hey everyone welcome back welcome back to the YouTube channel of RADHIKA CLASSES. तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं how to complete class 12th mathematics in last 30 days. ये आपका 30 डेज का जो चैलेंज है, आ, इसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप लोगों को अगले 30 दिन तक, 30 दिन तक पढ़ना है ताकि अग-, आ, आप लोग अपना ये क्लास 12th मैथमेटिक्स अगले 30 दिन में कंप्लीट कर पाओ, क्योंकि उसके बाद आपके बोर्ड एग्जाम्स आ जाएँगे। और ये सिलेबस करने की जो, अ, हमारी स्ट्रेटजी रहने वाली है, इसके अंदर हम सारे चैप्टर करने वाले हैं और सारे चैप्टर के सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं। मैं आपको बता दूँ यार, इस स्ट्रेटजी से चलोगे तो लगभग आपका हर एक चैप्टर बिल्कुल डिटेल में हो जाएगा, सारे सिलेबस के साथ, कंसेप्ट के साथ, एनसीईआरटी के साथ और पीवाईक्यूज के साथ। तो इस वीडियो को सबके साथ शेयर कर देना, जितने भी फ्रेंड्स आपके नोन में, जितने भी फ्रेंड्स आपके स्कूल में, जितने भी फ्रेंड्स आपके साथ पढ़ते हैं, कहीं भी पढ़ते हैं, तो उनके साथ ये वीडियो को शेयर कर देना, क्योंकि ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है। अगले 30 दिन के अंदर अंदर आप लोगों को मैथमेटिक्स का सिलेबस कैसे कंप्लीट करना है, मैं उसकी पूरी डिटेल आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और मैं आपके साथ आपको बता दूँ, मैं भी आपको मैथमेटिक्स पढ़ाने वाला हूँ, या ऑल्दो इस चैनल पर अभी फिजिक्स पढ़ाई जा रही तो हम मैथ्स कुछ शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन हम मैथ्स इस चैनल पे नहीं पढ़ने वाले। मैथ्स जो हम पढ़ाने वाले कि एक दूसरे चैनल पे जो हमने एक नई शुरुआत करी है, RADHIKA CLASSES मैथ्स के नाम से एक हमने चैनल, अ, न्यू लॉन्च करा है, उस चैनल पे हम आपको ये मैथ्स की क्लासेस देने वाले हैं। आज पहला one shot application of derivative का वो, अ, रात को 10 बजे हम, अ, स्ट्रीम करने वाले हैं उस चैनल के ऊपर, और उस चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूं। फटाफट से जाओ, चैनल को सब्सक्राइब करो। आज रात को 10 बजे क्लास में मिलेंगे, जहाँ पे बहुत डिटेल में, बहुत डिटेल इन द सेंस मतलब जितनी रिक्वायरमेंट है वो सारे कंसेप्ट आपके साथ डिस्कस किए जाएँगे। साथ ही साथ आपके साथ बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर एनसीईआरटी क्वेश्चन, पीवाईक्यूज और जो आपके डायमंड क्वेश्चंस है वो सारे डिस्कस होने वाले हैं। तो जल्दी से एक बार, अ, फटाफट से उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सो दैट आप लोग, अ, उस क्लास को लाइव अटेंड कर पाओ, और जो बच्चे लाइव अटेंड नहीं कर पाएँगे तो उसको रिकॉर्डेड लगा सकते हैं और बढ़िया तरीके से वो क्लास लगाओ। मैथमेटिक्स भी कंप्लीट आपको कराएँगे। दो दिन फिजिक्स एक दिन मैथ्स, दो दिन फिजिक्स एक दिन मैथ्स, अगले कुछ दिनों तक हम ऐसे चलने वाले। उसके बाद देखते हैं हमारी स्ट्रेटजीज में क्या चेंज आएँगे और धीरे-धीरे उसको चेंज करते हैं और अपने सारी चीजों को इंप्लीमेंट करते हुए आपको मैथ्स और फिजिक्स इवन केमिस्ट्री के भी लेक्चर्स बहुत जल्दी आएँगे। पूरा कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपको RADHIKA CLASSES के चैनल, RADHIKA CLASSES के इस चैनल पे मिलने वाला है। तो फटाफट से सबको शेयर कर दो, बता दो RADHIKA CLASSES के बारे में सबको, और 30 दिन में कैसे मैथ्स का सिलेबस कंप्लीट करना है ये मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। एक बार मैंने टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, क्योंकि जितनी भी अपडेट्स होंगी वो सारी टेलीग्राम पे अपडेट, मतलब सारी टेलीग्राम पे अपडेट करेंगे, तो उस टेली-, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। जितने भी नोट्स होंगे क्लास के, अ, जितने भी लाइव क्लास के अपडेट होंगे, आज क्लास है मतलब किसी दिन ऐसा हो जाता है क्लास कैंसिल हो जाती है तो कोशिश करेंगे कैंसिल ना करें, मतलब जो भी अपडेट है वो टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। अब बात करते हैं यार हमने, अ, क्या-क्या पढ़ना है अब इसके अंदर। अगर मैं मैथ्स की बात करूँ ना, तो मैथ्स के अंदर हमें क्या-क्या करने की जरूरत है। एनसीईआरटी क्वेश्चन विद एग्जांपल्स, आप, आपको विद एग्जांपल्स एक एक एग्जांपल लगाना है, एक एक क्वेश्चन लगाना है। मतलब मैं नहीं बोल रहा आपको हर एक क्वेश्चन की रिटर्न प्रैक्टिस करनी है। आपको लग रहा है अभी सिमिलर क्वेश्चन है तो छोड़ दो, आप लोग एनसीईआरटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर सकते हो। अगर आप लोग कहोगे तो मैं जल्दी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस भी आपके साथ शेयर कर दूँगा। एनसीईआरटी के अंदर टिक करवा दिए जाएँगे, हाँ भाई कौन कौन से क्वेश्चन मैथ्स के अंदर इंपॉर्टेंट होने वाले एनसीईआरटी से जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं।
फिर उसके बाद कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने होंगे, केस स्टडी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी होगी। आपकी केस स्टडी लगभग तीन चैप्टर से देखी जा रही है, एक प्रोबेबिलिटी से, एक आपकी एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से, तीसरी जो केस स्टडी आने वाली है that is from matrices और डिटर्मिनेंट, उसकी इंटरमिक्स जो केस स्टडी आ सकती है, और एलपीपी से भी आने के चांसेस है लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम से। बट मेनली तीन चैप्टर से होती है, probability, linear program, sorry probability, application of derivative, matrices determinant. उसके बाद एमसीक्यू प्रैक्टिस करने की जरूरत है। एमसीक्यू आप लोग एग्जाम्पलर से प्रैक्टिस कर सकते हो, पीवाईक्यूज के अंदर जो एमसीक्यू पूछे गए हैं वो आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। मतलब ये चीजें आपको करने की जरूरत है अगर आपने अपने मैथ्स, मैथ्स, मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर बहुत इजीली हंड्रेड स्कोर कर सकते हैं, easily in the sense as compare to the other subject. अगर मैं केमिस्ट्री और फिजिक्स से कंपेयर करूं ना तो मैथ्स में सबसे इजी है हंड्रेड स्कोर करना उनके कंपेरेटिव में। इजी तो नहीं है लेकिन मेहनत तो करनी पड़ेगी, बट हंड्रेड आने के चांसेस ज्यादा होते हैं as compare to physics and chemistry. तो भाई हंड्रेड की तैयारी करते हैं बढ़िया तरीके से, हंड्रेड फोड़ेंगे मैथ्स के अंदर भी। मैथ्स के अंदर भी आप लोगों को हंड्रेड स्कोर कराने की पूरी पूरी तैयारी RADHIKA CLASSES पे कराने की जिम्मेवारी मेरी है। अब मैं आपको यहाँ पे मैथ्स भी बढ़िया तरीके से पढ़ाने वाला हूं, लेकिन इस चैनल पे नहीं होगा। जो होगा वो चैनल RADHIKA CLASSES का मैथ्स वाला चैनल, एक न्यू चैनल, हमारी न्यू शुरुआत है। आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, फटाफट से उसको सपोर्ट कर दो, जाओ सब्सक्राइब करो। आज क्लास लगाएंगे, क्लास के अंदर ज्यादा से ज्यादा बच्चे चाहिए, क्योंकि जितने बच्चे आएंगे उतना जल्दी हम मैथमेटिक्स का सिलेबस भी कवर करेंगे। तो जल्दी से जाओ सब्सक्राइब करो चैनल को, और मैं आपके साथ ये थर्टी डे प्लान शेयर करने वाला हूं। मतलब अगर आप लोग अपनी तरीके से तैयारी करो, मेरे लेक्चर्स तो लगा ही रहे हो, उसके साथ अगर आप लोग अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो या इसके अंदर थोड़ा बहुत चैप्टर को ऊपर नीचे कर सकते हो, लेकिन मैं आपको बताऊं यार जितने दिन एक चैप्टर को देने चाहिए वो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। मान लो मैंने आज से शुरू करा यार, आज लगभग हमारी जो डेट है टेंथ ऑफ जनवरी है, अगर दस जनवरी से शुरू कर रहा हूं तो दस फरवरी तक कैसे मुझे कंप्लीट करना है, और अगर मैं एक दिन का ब्रेक, एक दो दिन का ब्रेक भी ले लूं तो फिफ्टीन या ये लगभग बारह तेरह फेब तक कैसे मुझे इसको कंप्लीट करना है, मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। डे वन पे चैप्टर वन कंसेप्ट और एनसीईआरटी पढ़ रहे होंगे। डे टू पे चैप्टर वन के क्वेश्चंस लगा रहे होंगे जिसके अंदर पीवाईक्यूज होंगे या एग्जाम्पलर से एमसीक्यूज होंगे, ये लगा सकते हो। डे थ्री पे आपका चैप्टर टू आ जाएगा, कंसेप्ट और एनसीईआरटी कर रहे होंगे। डे फोर पे आपका क्वेश्चंस आ रहे होंगे चैप्टर नंबर टू के। डे फाइव पे चैप्टर थ्री के कंसेप्ट और एनसीईआरटी, डे सिक्स पे चैप्टर थ्री के क्वेश्चंस, फिर डे सेवन पे चैप्टर फोर के कंसेप्ट और एनसीईआरटी, डे एट पे आपका उसके क्वेश्चंस आ जाएंगे। मतलब ये देख रहे हो आठ दिन में आपके चार चैप्टर हो गए, और ये चार चैप्टर लगभग अठारह से उन्नीस नंबर के, मतलब अगले आठ दिन में आप अपने अठारह से उन्नीस नंबर आउट ऑफ एट्टी कंप्लीट कर सकते हो। ठीक है, तो भाई अब अगले दिन की बात चलता हूं। भी हमारे पास नेक्स्ट डे नाइन पे चैप्टर फाइव आ रहा है। मैंने चैप्टर फाइव को तीन दिन दिए, पहले कंसेप्ट और एनसीईआरटी, फिर दूसरे दिन एनसीईआरटी, क्योंकि लेंथी एक्सरसाइज है, आठ एक्सरसाइज लगभग आपको मिलती है मिसलेनियस मिला के, तो एनसीईआरटी और पीवाईक्यू साथ में। फिर उसके बाद चैप्टर फाइव है इसके क्वेश्चंस, क्वेश्चंस के अंदर एमसीक्यू प्रैक्टिस और पीवाईक्यू प्रैक्टिस, दो चीजों की प्रैक्टिस करनी होगी। ठीक है, फिर डे ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, ये चार दिन हमने चैप्टर सिक्स के लिए रखे, क्योंकि चैप्टर सिक्स एक बहुत अच्छा चैप्टर है जिसके अंदर आपको काफी कुछ समझने की जरूरत है, काफी मेहनत करने की जरूरत है।
इसके कंसेप्ट एनसीईआरटी पहले दिन, दूसरे दिन सिर्फ़ एनसीईआरटी पे स्टेटमेंट क्वेश्चन चैप्टर सिक्स के काफ़ी अच्छे होने वाले तो इसलिए दो दिन एनसीईआरटी के रखे गए। चैप्टर फोर्टीन आप पीवाईक्यूज कर रहे होंगे दो दिन, क्योंकि पीवाईक्यूज करने में टाइम लगेगा, केस स्टडी भी करनी है, एमसीक्यूज भी करने हैं, साथ साथ हमें इसके अंदर क्वेश्चंस भी एनसीईआरटी के भी, मतलब वो जो स्टेटमेंट क्वेश्चन है उसको करने में टाइम लगता है, इसलिए चार दिन दिए गए, ठीक है। फिर chapter seven integration, one of the most lengthiest chapter, concept और एनसीईआरटी पहले दिन, फिर उसके बाद नेक्स्ट डे पे भी कंसेप्ट और एनसीईआरटी, थर्ड डे पे भी एनसीईआरटी, फिर नाइनटीन्थ मतलब हमने फोर्थ डे पे इसके पीवाईक्यूज रखे। चैप्टर सिक्स और सेवन को लगभग ये बता दो, चैप्टर सिक्स और सेवन, अगर सिक्स को पकड़ के चलूं दस नंबर का, सेवन को पकड़ के चलूं दस नंबर का, बीस नंबर के ये चैप्टर होने वाले, जो कि आप लोग को बहुत काइंड ऑफ मेहनत करने की जरूरत है, इसलिए मैंने इनको आठ दिन प्रोवाइड कर दिया, आठ दिन के अंदर आप ये चैप्टर कंप्लीट कर दोगे। डे ट्वेंटी पे चैप्टर एट, बहुत छोटा सा चैप्टर है, गिनती के क्वेश्चन है, एनसीईआरटी कंसेप्ट पीवाईक्यूज एक दिन में निपटाने होंगे। डे ट्वेंटी वन पे चैप्टर नाइन कंसेप्ट और एनसीईआरटी, डे ट्वेंटी टू पे एनसीईआरटी, डे ट्वेंटी थ्री पे उसके पीवाईक्यूज। चैप्टर नाइन भी एक अच्छा चैप्टर है जिसके अंदर लगभग छह सात नंबर का आपका पेपर आने वाला है, तो ये तीन दिन भी इसको रखे गए हैं। डे ट्वेंटी फोर पे चैप्टर टेन वेक्टर्स कर रहे होंगे और एनसीईआरटी और कंसेप्ट कर रहे होंगे। डे 25 पे चैप्टर 10 के पीवाईक्यूज कर रहे होंगे। डे 26 पे चैप्टर 11 की एनसीईआरटी और कंसेप्ट, डे 27 पे चैप्टर 11 के पीवाईक्यूज, और डे 28 पे एलपीपी। भाई ये तो एक दिन में कंप्लीट कर लोगे, इसमें तो कोई ज्यादा टाइम लगना नहीं है, इसमें तो बढ़िया तरीके से हो जाएगा। अब डे 29 पे प्रोबेबिलिटी की एनसीईआरटी और कंसेप्ट, और डे 30 पे चैप्टर 13 प्रोबेबिलिटी के पीवाईक्यूज। तीस दिन में हर चैप्टर को हमने इनफ टाइम दिया। हाँ, अगर आपको प्रोबेबिलिटी में कम टाइम लग रहा है तो एक दिन एक्स्ट्रा लगा लो, थर्टी वन डे चैलेंज बन जाएगा। लेकिन इस तीस दिन के चैलेंज को अगर आप लोग एक्सेप्ट करके बढ़िया तरीके से प्रिपरेशन करते हो, हर दिन पढ़ते हो बिना किसी आ, ऐसे एक्सक्यूज के, यार ये चीटिंग आप लोग अपने आप से करोगे, मेरे से नहीं करोगे, ठीक है। आप अगर कोई एक दिन स्किप करते हो तो ये आपकी चीटिंग है, आपका चैप्टर खराब होगा, आपके मार्क्स कम होंगे, मेरे मार्क्स नहीं कम होने, आप लोगों के मार्क्स कम होने। तो अगर आपने अपने मार्क्स को 80 आउट ऑफ 80 लेके आना है तो भाई ये थर्टी डे चैलेंज एक्सेप्ट करो और अपना मैथमेटिक्स पढ़ने लग जाओ। कमेंट सेक्शन में लिख देना भाई हाँ thirty day challenge accepted sir ji, हम आपको कंप्लीट करके देंगे ये थर्टी डे के अंदर मैथमेटिक्स। ऐसे ही मैं फिजिक्स का चैलेंज लेके आ रहा हूं जहां पे हम थर्टी डे में कंप्लीट फिजिक्स आप लोगों से कंप्लीट करवाएंगे। आप लोग पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे, आपका रिजल्ट आएगा। मेहनत करने वाले की भाई कभी हार नहीं होती। हाँ, नंबर एक दो कम हो जाएंगे, लेकिन उसका जो आउटपुट है वो कहीं ना कहीं जरूर मिलेगा। तो फटाफट से चैनल को शेयर कर दो, फटाफट से वीडियो को शेयर कर दो, सबके साथ शेयर कर देना भाई, जितने भी फ्रेंड्स हैं। मेरी हेल्प सिर्फ इतनी कर पाओगे जितना हो सके इस चैनल को और दूसरे मैथ्स वाले चैनल को शेयर करो। भाई लोगों फोड़ने के लिए तैयार हो जो, अब बोर्ड्स का बिगुल बच चुका है, अब हम फोड़ेंगे मिलके। आप लोगों को बढ़िया तरीके से क्वेश्चंस कराए जाएंगे, बढ़िया तरीके से पढ़ा जाएगा। Thank you so much. Now will meet in the next session, जहां पे हम डिस्कस करेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस। और अब मिलते हैं रात को दस बजे, जहां पे हम लाइव आपको एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव पढ़ाएंगे। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सब्सक्राइब करो। रात को दस बजे मिलते हैं। Thank you so much.